है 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 हलो फ्रेंड्स में सोगोतो कर थी और एक बड़ फिट से सवागा थे मिना इस न्यू चैनल पे जिसका नाम है टीच इन्दी तो चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल तो मैं आज बात करने बारा हूं कुछ आपकमिंग फोन में जो 277 की अंदर इंडिया में लॉंच होने वाला है उसका मैं बात करूंगा तो फाइब अपकमिंग फोन इन इंडिया ओके तो चलिए शुरू करते हैं मैं दिखा देता हूं क्या आपकमिंग दुआत सब्सक्राइ कि या ग्या आढा है सारी फ्रेंट पहले तो मैं बात करूंगा रेड्मी नोट 4 की बाड़ में जो इंडिया में एक या दो दिन पहले आज से लांच हो चुका है तो आप इसे खरिद सकते फ्लिपकार्ट से खरिद सकते हैं वह भी फ्लैसल में तो रेड्मी नोट 4 की कुछ पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है यह रेड्मी नोट 4 जो इंडिया में लॉंच हो गया है इसका स्पेसिफिक इसन आप देख लिजिए हैं यह देको यह दो भेरियंट में आ रहा है एक 16GB एक 64GB और इसका यह देको हेलियो एक्स ट्वेंटी टेन को प्रोसेसर इसमें दिया जा रहा है जो किन एक नियू प्र जाए सबसेरे मेटल अनिल बाडी डिजाइन चांफ एड़ एड़ इसकी इसकी मीन से यह पुरा का पुरा मेटल बाड़ी से बना हुआ है और देखो चाढ़ाज़ एकसो एमेच का मैसीब बैटरी तिया जा रहा है इसमें चाढ़ाज़ एकसो एमेच हाइक क्यापसिटी ब टू-पॉमटफई काभगर फाइफ फाइब फाइफ फाइफ फइनवें चीन इसकीन स्क्रीन आपको मिल रहा है वह फुल हीड़ी ही पिक्सल के साथ और ऑर थोड़ा सब्सक्तित और फिच तो आपका बैक केमेरा मिल रहा है जो है 13 MP और फ्रॉंट केमेरा जो है 2 MP और और अल्सों फिंगर्प्रिंट स्कैनर जो की रेडमी का हाटफोन में आप दे रहा है वह भी मिल रहा है यह रेडमी नोट 4 तो मेरा नेक्स्ट फोन यह है कि अपने इसके बार में तो सुना है यह है नोकिया सी नाइन ओके जो इंडिया में लॉइंच कर रहा है अभी अभी नहीं कुछ एक यां-दो माहिने बाद लॉइंच करें गया हमको 207 से इंतजार है इस लॉइंच के लिए यह देको कुछी में जहें नोकिया सिनाइन के इसके स्पेसिफिकेशन बाड़े में तो कुछ नहीं बताया कमपणी अभी तक सब कुछ ही राज है कुछ पिक्चर हमें मिली है तो लेकिन मैं बोलता हूं कि इसका 3gb की और रैम में आड़ाई है फोन स्पिंगर फिंगर्प्रिंट स्कैरर नहीं नहीं दे रहा है और एंड्राइट 7.0 जो नॉगेट जो निव वर्सन है वह मिल रहा है आपको इस पर और 64gb का जो इंटर्नल स्टोरेज मिल रहा है आपको 5.5 इंची फूल एज़ी डिस्प्ले भी मिलेगा और मेरा नेक्स्ट प इसाथ की अदर तो यह भी एक आप समिंग पोले अब इमेज को देह सकते हैं यह सैमसॉम एस सब्सक्राइब यह तरह अब देख सकते हैं तो इसकी बारे में भी कुछ स्पेसिपिकेशन हमको नहीं पता चला है क्योंकि इसकी स्पेसिपिकेशन भी नहीं दिया गया है यह ल लिए तो सिर्फ फोन की कुछ इमेज आपको मैं दिखा सकता हूं यह जो दिख रहा है आपको लेकिन मैं बत सकता हूं यह 4GB की रैम में आ रहा है और एक 3GB की रैम में आड़ा है दो वेरियंट होगा एको का 32GB और एको का 400GB और फिंगर्पिंट स्कैनर और इन इसका कैमरा है एक में पिक्षल का रियार कैमरा रान के काम列 रहा है 12 Vergट पिक तो में नेक्स्ट फोन है यह नौक्या C9 का एक इमेज है ऑके जो मैंने आगे दिखाय था तो मैं नेक्स्ट पोन में स्क्यों मी एमाइज 6 ओके आपको इसका पिक्चर में आगे दिखा देता हूँ एहे एमाइज 6 जो एमाइज 4 जो लॉच्च कर चुका है तो तिन दिन पहले लेगिन इमाइज 6 देखो इसका इमेज नहीं लॉच्च वाइज लॉच्च होगा इंडिया में बस कोची दिन क सब्सक्राइब देखो इसका ग्लास भी पूरी तरह क्राप्ट है सब्सक्राइब की तरह और इसका फूल स्पेसिपिक से नहीं हाद दिया गाए है अब देख सकते हो फाइप पर्ट टू इंग जो मिल रहा है फूल एज डिस्प्ले के साथ विट स्नैप ड्रगन 830 क्वाइ स्टोरेज और सिक्स्टीन इंपी बैक कैमेरा और फोर इंपी फ्रॉंट के मिने के साथ इंस्टाले डेमिवा एमाई यू आई सेविन इसमें देर रहा है आप इसको एट में भी अप्डेट कर सकते हैं ओके और एंड्रोड मार्समेलों के साथ यारा है और यह इसका इसका नाम है एश्टीसी वान इम नाइन ओके इसका कुछ इमेज नहीं मिला हमको सिर्फ स्पेसिफिकेशन कुछ पता लागी और एक इमेज है इसका जो है फाइब इंची स्क्रीन दे रहा है इंटर्नल स्टोड़ेज 32GB कैमेरा जो दिया है बहुत ही जो की है टोइन्टी सेविन में पिक्सल बैक के मेंना और फ्रॉंट के मेंना फाइब एंपी जो की नहीं लिखा है त्रीजीप कर रहा है और टू थाउजन एंड़नेट फॉर्टी में लिटियम पो बैटरी ओके तो है इसके बारे में और कुछ इमेज और कुछ जानकरी हमें नहीं होके तो यह जो आपका भी इंडिया में लॉंच होने वाला है और एक जो है इमाइए फोर नोट फोर जो लॉंच हो चुका है उसका फ्लिकर सबाइब कर सकते हो तो आज के लिए बस इदना ही था दोस्तों फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो पर तो तब तक के लिए आपको मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कोमेंट और स्यार कर दिए और सब्सक्राइब करना पहुत लेड़ा है बाय गुड़नाइट